चलिए आज हम जैसलमेर की राजकुमारी गद्यांश पर आधारित प्रश्न उत्तर जानते हैं। यहाँ पे गद्यांश लिखा हुआ है, राजकुमारी ने हंसकर कहा, पिताजी, दुर्ग की चिंता ना कीजिए, जब तक इसका एक भी पत्थर पत्थर से मिला है, उसकी मैं रक्षा करूँगी। चाहे अलाउद्दीन कितनी ही वीरता से हमारे दुर्ग पर आक्रमण करे, आप निर्भय होकर शत्रु से लोहा लें। यह जैसलमेर के राठौर दुर्गाधिपति रत्न सिंह की कन्या थी, जो इस समय बलिष्ठ अरबी घोड़े पर चढ़ी हुई थी। उसकी कमर में दो तलवारें लटक रही थी, पीठ पर तरकस और हाथ में धनुष था। वह उस चंचल घोड़े की लगाम को बलपूर्वक खींच रही थी, जो एक क्षण भी स्थिर रहना नहीं चाहता था। रत्न सिंह एक हाथी के फौलादी हौदे पर बैठे आक्रमण के लिए प्रस्थान कर रहे थे। उनके सामने घोड़े हिनहिना रहे थे और शस्त्र झंझना रहे थे। ये था हमारा गद्यांश। अब इस गद्यांश पर आधारित प्रश्न उत्तर है। आ, पहला प्रश्न है इसका, राजकुमारी ने हंसकर पिता से क्या कहा? इसका आंसर आएगा, राजकुमारी ने हंसकर पिता से कहा, पिताजी दुर्ग की चिंता न कीजिए, जब तक इसका एक भी पत्थर पत्थर से मिला है मैं उसकी रक्षा करूँगी। प्रश्न नंबर दो है, राजकुमारी किसकी कन्या थी? तो यहाँ पे इसका उत्तर होगा, राजकुमारी राठौर दुर्गाधिपति रत्न सिंह की कन्या थी। थर्ड क्वेश्चन है, कौन से घोड़े पर चढ़कर राजकुमारी युद्ध करने निकली? इसका उत्तर है, राजकुमारी अरबी घोड़े पर चढ़कर युद्ध करने के लिए निकली। क्वेश्चन नंबर फोर है इसका, रत्न सिंह ने आक्रमण के लिए किस प्रकार प्रस्थान किया? रत्न सिंह हाथी पर सवार होकर के आक्रमण आक्रमण के लिए प्रस्थान किए। फिफ्थ क्वेश्चन है, रत्न सिंह को देखकर घोड़े और शस्त्र क्या करने लगे? तो इसका उत्तर होगा, रत्न सिंह को देखकर घोड़े हिनहिना रहे थे और शस्त्र झनझनाने लगे।